आरेवरत एजुकेशन वेलफेर एंड चेरिटेवल सोसाइटी करोनकाल में जुरूरत मन्दों के लिए मददगार बनी है सोसाइटी ने नगरपरिशित के वार्ड सदस्यों एवं करमचारियों को करोनक के बचाव संबंदित बिविन सामागरी बांटी इस दुरान महात्मा गांदी चिक्रसा सेवाएं परिसर खनेरी के कोविड वार्ड के लिए सौ मेडिसिन केट वा दस पल्स ऑक्सिमेटर डोनेट भी किये गए वहीं अस्पताल में सभी सीक्योर्टी करमचारियों को फेशियल्ड भी वितरित किये गए सोसाइटी लगतार करोनकाल में बिविन स्थानों पर जाकर रक्त दान्शिवर भी आयोजित कर रही है आयरवेज एजुकेशन वेलफेर एंड चेरिटेबल सोसाइटी के अध्यक्ष कॉल सिंग नेगी ने बताया कि संकट में उनकी संस्ता समाज के हर मुसीबत में पड़े विक्ती के साथ खड़ी है अस्पतालों में रक्त की कमी को देखते हुए रक्त दान्शिवर भी आयोजित किये जा रही है अब तक होम आईसोलेशन में 500 लोगों को मेडिसिन किट वा अन्य समागरी वित्रित की गई है और मुसीबत में पड़े हर विक्ती की मदद का प्रयास लगातार सोसाइटी के दाराज जारी है प्रयास लगातार एसे होस्पिटल में रख्त की कमी को पूरा करने के लिए अलग लग शित्र में अरगदांशियों लगाने जा रही है और इसके साथ साथ अभी हम ऐसे जो होम एसलिशन पे पेशेंट है उनको ऐसे रामपूर शित्र में 500 किट डिस्ट्विट किया जा रहा है इसी एक साथ हमने खनेरी के ऑस्पिटल में ऐसे 100 मेडिसन किट और 10 ऑक्सिमेटर हमने दिये है और आज इसी कड़ी में नगर परशद को हमने ऐसे हर परशद के वाड को ऐसे एक एक ऑक्सिमेटर और नगर परशद के करमचारी को ऐसे पीटी की तोर फेशिल विदित किया आरेवरत चरिटेबल सोसाइटी तरह लगाता है इस करोना की स्विशन परतिती में समाज के हर वक्तिक साथ खड़ी है जिसको किसी कारण करोना के कारण समस्यां जेलनी पड़ रही है नगर परशद की पार्शद स्वाती बंसल ने बताया कि आरेवरत एजुकेशन वेलफेर एंड चरिटेबल सोसाइटी ने परिशद के सदर्सेओं को ऑक्सीमेटर दिये हैं क्योंकि सभी जितने भी कोवीड पेशेंट्स के जो शब्द होता है वो उसका कारे हमारे यही बालमी की भाई करते हैं और हर वार्ड मेंबर को एक एक कोक्सीमेटर दिया गया है ताकि अगर वार्ड में कोई भी नया केस आता है तो हम उसे यह प्रोवाइट करेंगे ताकि उनकी सैचुलेशन, ऑक्सिजन सैचुलेशन को हम टाइन से चप करके उन्हें होस्पिटलाइज कर सकें और उन्हें ज